हेलो एवरीवन, कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। देखिए, ये वीडियो जो है 10,101 LRC Amin जो Joining अब होने वाला है, अब बहुत ज़्यादा लंबा समय नहीं बचा है, कल की ही बात है, आप लोगों को नियुक्ति पत्र मिलने वाला है। तो उससे पहले मैं जो है कि यह वीडियो रिमाइंडर के तौर पे बना रहा हूँ और इस वीडियो में सारा कुछ है जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उस पॉइंट पे जो है डिस्कशन करेंगे और जो भी चीज़ जो है बताने योग्य है, जो हो सकता है कि आप लोग कहीं भूल ना जाए, तो वो रिमाइंड करने का प्रयास करेंगे। देखिए, बहुत सारे लोग जो है तैयारी में होंगे अपने Alloted ज़िला में पहुंचने के लिए, जो निर्धारित प्लेस है जहां नियुक्ति पत्र आप लोग को मिलने वाला है, अपॉइंटमेंट लेटर मिलने वाला है, ठीक है। और बहुत लोग जो है कि निकल भी चुके होंगे, जो काफ़ी दूर से आ रहे होंगे, ठीक है। देखिए, आप लोगों को जो है कि जिस ज़िला में अलॉटमेंट दिया गया है उसी ज़िला में आपको नियुक्ति पत्र मिलने वाला है। आप लोग इस बात से क्लियर हो चुके होंगे, ठीक है। तो अपने ज़िला, जिस ज़िला में आपको अलॉटमेंट मिला है उस ज़िला में आपको जाना है। और कल के वीडियो, कल जब एक वीडियो मैंने बनाया था उसमें आ, सारे डिस्ट्रिक्ट में और उस डिस्ट्रिक्ट में कहाँ पे जो है कि स्थल निर्धारित किया गया है जहाँ आप लोगों को नियुक्ति पत्र मिलने वाला है, उसके बारे में बताए थे। अगर अभी भी नहीं देखे होंगे तो टेलीग्राम पे जाकर वो पीडीएफ डाउनलोड करके आप देख लीजिएगा। अपने अपने डिस्ट्रिक्ट में, जिस डिस्ट्रिक्ट में आपको अलॉटमेंट किया गया है वो उस डिस्ट्रिक्ट में कहाँ आप लोग को नियुक्ति पत्र मिलने वाला है, ठीक है। देखिए, रिमाइंडर के तौर पे ये वीडियो बना रहे हैं, थोड़ा सा वीडियो होगा और हम नहीं जाए हम नहीं चाहेंगे कि ये थोड़ा इरिटेटिंग वीडियो हो या आप लोग को जो है कि अच्छा ना लगे, ठीक है। तो ये वीडियो को देख लीजिएगा और ReminderVideoLRC के तौर पे ये वीडियो बना रहे हैं। देखिए, उम्मीद है सभी अपने अपने Alloted जिलों में Joining करने के लिए निकल गए होंगे, जी हाँ, आ, या फिर निकल रहे होंगे। लेकिन जो रिमाइंडर है इसमें जो चीज़ आपको बताने आए हैं वो चीज़ आप लोग एक बार देख लीजिए, ठीक है, ताकि आप लोग किसी भी चीज़ से आप चूकिएगा नहीं या आपका कोई डॉक्यूमेंट छूटेगा नहीं, जिस वजह से आपको परेशानी ना हो। क्योंकि कहीं ना कहीं सभी को 200, 300, 400 किलोमीटर के डिस्टेंस पे Joining मिला है, तो एक काफ़ी मतलब डिस्टेंस है। और दोबारा जो है कि आप ये भूल करके और वापस घर आना फिर जाना, ये संभव नहीं हो जाता है थोड़ा सा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट्स आपको Joining के वक्त लगेगा, ठीक है, Joining के वक्त लगेगा, ठीक है। और नियुक्ति पत्र जब मिलेगा आपको उस समय कौन सा डॉक्यूमेंट्स लगेगा ये भी आपको बता दें। तो सबसे पहले बता दें कि जो 3 जुलाई को आपका इवेंट रखा गया है, ठीक है, 3 जुलाई को जो इवेंट रखा गया है उसमें आपको सिर्फ और सिर्फ अपॉइंटमेंट लेटर मिलने जा रहा है, नियुक्ति पत्र मिलने जा रहा है। और उस, उस नियुक्ति पत्र लेने के लिए आपको अपने एड्रेस प्रूफ के तौर पे आधार कार्ड अपने पास ओरिजिनल रखना पड़ेगा एवं B C E C B द्वारा जो एडमिट कार्ड जारी किया गया था वो भी रखना पड़ेगा एवं जो डिस्ट्रिक्ट Alloted किया गया है उसका भी आपको प्रिंट रखना पड़ेगा। कम से कम ये तीनों आपको पहचान के तौर पे प्रिंट रखना पड़ेगा, ठीक है, जिससे आपको नियुक्ति पत्र जो है सही सही नियुक्ति पत्र आप लोग को मिल जाए सही समय पे, किसी भी तरह का परेशानी ना हो। तो तीन तारीख को आपको ज़्यादा डॉक्यूमेंट्स नहीं लगेगा, ये आप माइंड में बैठा लीजिए, स्ट्रेस में नहीं रहिएगा, ठीक है। और अब चार तारीख की बात कर ले कर रहे हैं कि चार जुलाई से जो आपका Joining शुरू होने वाला है, चार जुलाई से आपका Joining जो है दस जुलाई के बीच चलने वाला है। तो इस, इस दौरान चार जुलाई से दस जुलाई तक, दस जुलाई के बीच नहीं, दस जुलाई तक आप लोग कोशिश कीजिए कि Joining कर लीजिए। और हाँ, बहुत लोग ये क्वेश्चन करते हैं कि सर अगर चार से Joining करेंगे तो हमारा सैलरी बनने लगेगा। तो जी हाँ, आप जिस दिन से Joining कर लिए उसी दिन से आपका सैलरी बनना शुरू हो जाएगा, ठीक है। हो सकता है कि आ, आपको जो ऑफिस हो वहाँ पे आपको बुलाया जा सके जिस दिन भी आप Joining कर लेते हैं उसके बाद से, लेकिन ट्रेनिंग आप लोग का जो है एक साथ शुरू होगा दस तारीख के बाद ही, ठीक है। वो प्लान बनाया जाएगा, मैनेजमेंट किया जाएगा और आपके डिस्ट्रिक्ट, जिस डिस्ट्रिक्ट में आपको Alloted किया गया उसी डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है, आप लोग का एक व्हाट्सएप ग्रुप तैयार करके ग्रुप के माध्यम से आपको सूचना दिया जाएगा, सारा आगे का शेड्यूल आपको समझाया जाएगा कि कब से ट्रेनिंग होने वाला है। तो ये आप माइंड में बिठा लीजिए कि चार जुलाई से दस जुलाई तक तो ट्रेनिंग नहीं होगा, इस दौरान सिर्फ और सिर्फ नियुक्तियाँ लिए जाएंगे, क्योंकि एक नहीं सैकड़ों कर्मचारियों को नियुक्त करना है तो समय थोड़ा लगेगा और कोई चार को भी Joining कर लेगा, कोई छः को भी Joining कर लेगा, सबका अपना कुछ ना कुछ रीज़न होगा, ठीक है। अब ये सारे चीज़ जो है बेसिक चीज़ था जो आ, मुझे लगा कि आपसे शेयर करना चाहिए, आपको बताना चाहिए। अब देख लेते हैं जो मेन डॉक्यूमेंट्स है क्या-क्या लगेगा उसके बारे में देख लेते हैं, ठीक है। देखिए ये जो checklist है विभाग द्वारा, यानी कि LRC विभाग द्वारा ये जारी किया गया था और इसमें जो भी इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स आप लोग को Joining के वक्त देना है, देखिए यहाँ पे लिखा गया है during joining with the following documents at the time of joining. Joining के समय जो भी डॉक्यूमेंट्स लगेगा उस सारे डॉक्यूमेंट्स जो है कैसे arrange करना है, कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट्स अपने पास रखना है, ले जाना है, ठीक है, सब कुछ एकदम सीक्वेंस में आप लोग जो है कि ऐसे सजा लीजिएगा। देखिए सबसे पहले लिखा गया है कि सभी आपको ओरिजिनल सर्टिफिकेट लेकर जाना है, ओरिजिनल, जी हाँ ओरिजिनल। अब ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स में भी कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट्स लगेगा उसके बारे में भी हम deeply step by step one by one करके बताएंगे, ठीक है।
देखिए ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ आपको सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स का दो दो फोटोकॉपी, दो दो फोटोकॉपी यानी फोटो स्टेट करवा कर लेकर जाना है और ये सारे जो है आपके Joining के वक्त देना पड़ेगा। Joining के वक्त देना पड़ेगा, नियुक्ति के, नियुक्ति पत्र लेने के वक्त नहीं लगेगा। यानी कि चार से जब आप Joining करेंगे तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स वहाँ देखे जाएंगे, जैसे आपका काउंसलिंग के वक्त देखा गया था, एक बस फॉर्मेलिटी के रूप में देखा जाएगा। इसके साथ ही विभाग द्वारा एक फॉर्मेट जारी किया गया था शपथ प्रमाण पत्र का, जो कि एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट और नोटरी से बनवाना था। तो आप लोग बनवा लिए होंगे, ये भी आपको जो है कि देना है। कब देना है? तो आपको Joining के वक्त देना है। और हम इसका भी कहेंगे कि दो फोटोकॉपी आप ज़रूर करवा लीजिए, लगे या ना लगे, अपने पास सुरक्षित रख लीजिएगा। इसके साथ ही आपको photo identity proof, address proof के तौर पर आपको आधार कार्ड लगेगा या वोटर आईडी, दोनों में से कोई है आप दे सकते हैं, ठीक है। तो ओरिजिनल भी आपको लेकर जाना है, याद रखें, दोनों में से कोई भी आपको एड्रेस प्रूफ के तौर पे, आइडेंटिटी प्रूफ के तौर पे जो भी आपके पास हो, वोटर आईडी कार्ड हो, आधार कार्ड हो, लेकर जाना है और इनका भी दो फोटोकॉपी करवा लेना है, ठीक है। ओरिजिनल के साथ साथ दो फोटोकॉपी इनका भी करवाना है और फोटोकॉपी पे सेल्फ अटेस्टेड करना है, मतलब सेल्फ अटेस्टेड लिख कर और जिस दिन भी आप ज्वाइन करने जा रहे हैं उस दिन का डेट दे दीजिएगा, ठीक है, और साइन कर लीजिएगा। इसके साथ ही दो फोटोकॉपी ऑफ पैन कार्ड लगेगा। देखिए पैन कार्ड एकदम इंपॉर्टेंट है, पैन कार्ड लगेगा तो पैन कार्ड भी रख लीजिएगा ओरिजिनल, और उसके साथ साथ उसका दो फोटोकॉपी करवा लीजिएगा, ठीक है। और इसको भी सेल्फ अटेस्टेड कर लीजिएगा। सेल्फ अटेस्टेड का मतलब सेल्फ फोटोकॉपी पर सेल्फ अटेस्टेड लिख कर सिग्नेचर कर लेना है, जैसे आप करते हैं, और नीचे में जिस दिन आप नियुक्ति कर रहे हैं उस दिन का डेट दे दीजिएगा। इसके साथ ही विभाग द्वारा एक फॉर्मेट जारी किया गया था मेडिकल फिटनेस को लेकर, तो मेडिकल फिटनेस आप सभी बनवा लिए होंगे, इसका भी जो है ये भी लगेगा ओरिजिनल, और इसके साथ भी आप इसका दो फोटोकॉपी करवा ले करवा कर रख लेंगे, ठीक है। इसके साथ ही acceptance of the offer letter लगेगा, मतलब जो terms of assignment ये जो विभाग के द्वारा जारी करा किया जा रहा है, ठीक है, और उसके नीचे में आपका साइन वगैरह नाम वगैरह लिखना पड़ता है, वो आपको देना पड़ेगा, ठीक है। और जो नियुक्ति पत्र मिलने वाला है तीन को, वो भी आपको देना पड़ेगा, ठीक है, वही वो सब इसमें आ जाएंगे। देखिए एएसओ और कानूनगो के लिए जिनको अनुभव प्रमाण पत्र देना पड़ा है तो उनको रिलीविंग लेटर लगेगा, ओरिजिनल लगेगा, ठीक है। जहां भी आप लास्ट, लास्ट में काम किए हैं, छोड़े हैं, वहाँ का रिलीविंग लेटर देना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो ये ले जाइए, ओरिजिनल ले के जाइएगा। साथ ही ये जो एएसओ है, कानूनगो है और अमीन है, उन सभी को जो है मोबाइल का वाउचर, ओरिजिनल वाउचर लगेगा और जीरोक्स भी लगेगा। मोबाइल का लगेगा, एंड्रॉयड मोबाइल का लगेगा और Laptop का लगेगा, ये ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है। तो ओरिजिनल भी लगेगा और आपको इसका फ़ोटो कॉपी भी लगेगा, फ़ोटो कॉपी करवा लीजिएगा, ठीक है। और इसी सीक्वेंस में arrange करने का भी प्रयास कीजिएगा। तो इसमें और कुछ नहीं है, यही सारे डॉक्यूमेंट्स आपको Joining के वक्त लगेगा। और वीडियो को अभी छोड़ कर मत जाइएगा। अभी फ़िलहाल जो है कि ज़िलों के द्वारा, मतलब विभिन्न जिला के द्वारा जो है एक checklist जारी किया जा रहा है, उसमें हिंदी में स्पष्ट लिखा गया है कि कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट्स आपको नियुक्ति पत्र, मतलब सॉरी Joining दे, लेते वक्त देना पड़ेगा। तो हम वो भी आपके साथ शेयर करना चाहते हैं, तो वीडियो भी छोड़ कर मत जाइएगा, बहुत बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियो है। देखिए एक्सेप्टेंस यही है, यहाँ पे देखिए इसमें आपका जो है नाम लिखना होगा, अपने पापा का नाम, ठीक है, और यही यहाँ पे सिग्नेचर, डेट जिस दिन आप नियुक्ति लीजिए, ज्वाइन कीजिएगा, और अपना नाम लिखना, यही एक्सेप्टेंस जो है लेटर है। इसके साथ ही जो शपथ प्रमाण पत्र बनवाना था इस फॉर्मेट में था, तो उसका फॉर्मेट है, ये आप तो बनवा चुके होंगे। ये, ये जो है आपको Joining के वक्त योगदान समर्पित करने के संबंध में उस समय जब Joining करेंगे ना 4 जुलाई से, तो उस समय ये आपको लगेगा, इसको भरना पड़ेगा। तो इसका भी आप दो फोटोकॉपी करवा के रख लीजिएगा, प्रिंट करवा के रख लीजिएगा, ठीक है। और वो यह उसी समय भरवाया जाएगा, पहले ना भरिएगा। जब Joining करने जाइएगा, Joining करने वक्त आपको बताया जाएगा कैसे भरना है, उसी समय भरिएगा। उसके साथ साथ देख लीजिए ये एम्प्लॉय आईडी भी आपका उसी समय बनवाया जाएगा, तो ये भी आप इसका भी दो फोटोकॉपी निकाल लीजिएगा, प्रिंट करवा लीजिएगा, और ये उसी समय भरिएगा जिस दिन आप नियुक्ति करने जा रहे होंगे, ठीक है। आप जिस दिन Joining करने जा रहे होंगे उसी दिन इसको भरिएगा, ठीक है। तो ये सारे जो डिटेल्स थे आसान लैंग्वेज में और स्पष्ट करके समझाने का प्रयास किए रिमाइंड के तौर पे। अब देख लेते हैं जिला के द्वारा जो checklist जारी किया गया उसमें किन-किन डॉक्यूमेंट्स का जो है चर्चा किया गया है, ठीक है। देखिए ये बंदोबस्त कार्यालय नवादा द्वारा जारी किया गया, बंदोबस्त कार्यालय नवादा द्वारा जारी किया गया checklist, ठीक है। देख लीजिए checklist जारी किया गया है। तो इसमें मूल दस्तावेज के रूप में आपको मैट्रिक का प्रमाण पत्र लगेगा, जो ओरिजिनल सर्टिफिकेट होता है मैट्रिक का, टेंथ का। साथ में ही डिप्लोमा सिविल इंजीनियरिंग का अंक प्रमाण पत्र लगेगा, अंक प्रमाण पत्र लेकर जाइएगा। देखिए सभी सेमेस्टर का ही रख लीजिएगा तो ज़्यादा बेनिफिट रहेगा, लेकिन जहाँ तक मुझे समझ है सिक्स सेमेस्टर का ही देखेगा, उससे ज़्यादा देखने का नहीं ज़रूरत पड़ेगा। तो इस फिर भी सारे सेमेस्टर का अंक प्रमाण पत्र रख लीजिएगा। साथ ही डिप्लोमा का जो प्रमाण पत्र मिलता है वो भी आप रख लीजिएगा, डिप्लोमा का ओरिजिनल प्रमाण पत्र, ये सारे ओरिजिनल रख लीजिएगा, ठीक है। साथ में ही ये तो रहा अमीन की बातें।
कानूनगो की बातें, कानूनगो के लिए किया जाए तो इसमें रिलीविंग लेटर तो आपको ओरिजिनल रखना ही है, याद रख लीजिएगा, ठीक है। और एएसओ की बात कर ले तो एएसओ की बात कर ले तो उनको जो है कि बीटेक का, ठीक है, प्रमाण पत्र लगेगा और साथ में बीटेक का सर्टिफिकेट भी लगेगा और साथ में अंक प्रमाण पत्र भी लगेगा, मतलब मार्कशीट लगेगा और सर्टिफिकेट लगेगा बीटेक का। एएसओ की बात कर लेते हैं। वही कलर की बात कर लेते हैं तो कलर, क्लर्क में ग्रेजुएशन लेवल का था तो ग्रेजुएशन का प्रमाण पत्र लगेगा और अंक प्रमाण पत्र लगेगा। तो ये आप लोग लेकर जाइएगा, छोड़िएगा नहीं, ठीक है। इसके साथ ही सभी दस्तावेजों की दो दो वही फोटो स्टेट लगेगा, छायाप्रति लगेगा, तीन रंगीन पासपोर्ट साइज फ़ोटो लगेगा। आप एक्स्ट्रा रख लेंगे, तीन ही नहीं रखेंगे, जो भी आप पासपोर्ट साइज फ़ोटो दिए थे, ठीक है, उसमें वही रखिएगा और तीन से एक्स्ट्रा रख लीजिएगा। साथ में terms of assignment and affidavit जो अभी आपको हम चर्चा किए हैं वो रख लीजिएगा, ठीक है। इसके साथ ही जो मेडिकल फिटनेस बनवाए हैं वो भी आप ओरिजिनल रख लीजिएगा। इसके बारे में चर्चा हम कर चुके हैं। पूर्व से कार्यरत कार्यालय संस्थान का रिलीविंग लेटर रखना है आपको। Laptop एवं मोबाइल के मूल्य जो रिसिप्ट होता है वो रख लीजिएगा। अभिश्रव की प्रति बहुत ही शुद्ध शब्दों में लिखा गया है। विहित प्रपत्र में एप्लीकेशन डिटेल्स फॉर्म पूरा भरा हुआ है, पूर्ण भरा हुआ, ये भी आपको रखना होगा। एप्लीकेशन डिटेल्स जो लास्ट में आपको दिखाए हैं, एप्लीकेशन डिटेल्स फॉर्म। उसके बाद है योगदान पत्र जो आपको तीन तारीख को मिलने वाला है वो आपको लेकर जाना होगा। आधार कार्ड मूल एवं उसका फोटोकॉपी लेकर जाना होगा। पैन कार्ड ओरिजिनल एवं उसका फोटोकॉपी लेकर जाना पड़ेगा। तो इतना आपको जो है डॉक्यूमेंट्स अपने साथ नियुक्ति लेने से जब आप Joining करने जाइएगा चार तारीख को तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको रखने पड़ेंगे, ठीक है, ये ध्यान रख लीजिएगा। तो कुछ रिमाइंड के तौर पे मैंने सोचा कि आप सभी के साथ शेयर किया जाए ताकि आप लोग रास्ते में ट्रैवलिंग कर रहे होंगे तो इस वीडियो का लुत्फ़ उठाइएगा। और मौसम भी, वेदर भी बहुत ही सुहावना हो चुका है और आप लोग का जो जर्नी होने वाला है उसको थोड़ा आसान बना रहा है। काफ़ी गर्मी था बिहार में और गर्मी इस वेदर के साथ ही, सुहावने वेदर के साथ ही थोड़ा टेम्परेचर घटेगा, जिससे आप लोग को Joining करने में और गंतव्य स्थल तक, डेस्टिनेशन तक, अपने Alloted डिस्ट्रिक्ट तक पहुंचने में आसानी होगा और आप लोग का जो ट्रेवलिंग होगा सुखदायक हो जाएगा। और, और क्या ही कहा जाए, आप लोग Joining कीजिए और फिर भी कोई दिक्कत है, कोई भी क्वेश्चन है, आप क्वेश्चन कीजिए। और लेकिन आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, आ, आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और लाइक करके शेयर ज़रूर कर दीजिए अपने ग्रुपों में, ताकि थोड़ा सा हम लोग का भी भला हो जाए। ठीक है, धन्यवाद।